अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगी। Welcome to my channel number one kitchen hack में आप सबको। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कितनी शदीद गर्मियाँ चल रही हैं और हब्स भी बहुत है क्योंकि बारिशों का सीज़न शुरू हो गया है मानसून का। तो हब्स है और हब्स की वजह से आप लोग जानते हैं कि कीड़े मकोड़े मुख्तलिफ़ जो होते हैं वो नालियों से, गटरों से बाहर आना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह से चूहे भी उन्हीं जानवरों में, कीड़े मकोड़ों में ही शुमार होते हैं जो गर्मी और हब्स की शिद्दत की वजह से घरों में दाखिल हो जाते हैं और नालियों से, गटरों से बाहर आ जाते हैं। और जब वो एक दफ़ा रास्ता देख लेते हैं किसी घर का तो फिर पीछा नहीं छोड़ते, पूरी पूरी अपनी कॉलोनी बना लेते हैं, यानी कि बच्चे हो जाते हैं और फिर वो उसी घर में रहना शुरू कर देते हैं और फिर उनको वहाँ खाने पीने की चीज़ें भी मिलती रहती हैं। तो कोशिश क्या कीजिए कि रात को अपना किचन साफ़ करके सोएं और किचन और खाने पीने की जगह को साफ़ रखें ताकि चूहे और बाकी कीड़े मकोड़े वहाँ ना आएँ। तो मैं आप लोगों के साथ ज़बरदस्त सी एक टिप शेयर कर रही हूँ हमेशा की तरह। आपने क्या करना है कि आपने लेना है तीन टेबल स्पून भर भर के आटा। जी हाँ, आटा लेना है, वही आटा जो हम रेगुलर रोटी बनाते हैं ना, आपने वो आटा लेना है। आप चाहें तो बेसन भी ले सकते हैं, मैंने गेहूं का आटा लिया है तीन टेबल स्पून भर के। ठीक है, आप अपने हिसाब से अपनी क्वांटिटी देख लीजिएगा, कम या ज़्यादा करना है तो। अब मैं ले रही हूँ शक्कर। जी हाँ, वही जो हम चाय में रेगुलर यूज़ करते हैं मीठे के लिए। <clears throat> सॉरी, अब मैं आटे को और शक्कर को मिक्स कर दूँगी अच्छी तरह से। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे ये क्या हो रहा है, चीनी, आटा और अब आ रहा है इसके अंदर घी। जी हाँ, मैं इसके अंदर अब घी ऐड करूँगी, वो भी सिर्फ हाफ टेबल स्पून घी, चीनी, आटा। इसके अंदर मैंने ये तीनों चीज़ें मिक्स करी हैं। ये देखें, अब आप सोच रहे होंगे ये कोई चूहा मार दवा तो बन नहीं रही, ये तो चूहों की दावत के लिए इंतज़ाम हो रहा है। <laughs> तो यही समझिए कि चूहों की दावत है और उसके बाद उनकी शामत है। जी हाँ, अभी आप देखते जाएं आगे आगे, आप मेरी वीडियो के साथ रहिएगा, इसकी मत कीजिएगा वरना इतनी ज़बरदस्त जो मैं आपको आइडिया दे रही हूँ आप लोग मिस कर देंगे। तो इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी इन तीनों चीज़ों को। इसमें ज़रा सा पानी ऐड कर लेती हूँ ताकि ये गूंद जाए। हमने नॉर्मल आटा जैसे रेगुलर गूंदते हैं उसकी तरह इनको गूंदना है। अच्छी तरह से इसको गूंद लें ताकि इसमें चीनी और घी आटे के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। इसको गूंदने के बाद अच्छी तरह से आप देखिएगा अच्छी खासी इसकी गोलियां बन जाएंगी। और अगर आपको ज़्यादा गोलियां बनानी हो तो इसी क्वांटिटी को डबल कर दीजिएगा।
वैसे ये क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत होती है, बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। ये बहुत ज़बरदस्त जो है चूहों को मारने के लिए दवाई तैयार हो रही है, बेहतरीन सी, क्योंकि जो मैंने इसके अंदर चीनी डाली है, चीनी जो है मीठी होती है, ज़ाहिर सी बात है, और चूहों को बहुत पसंद होती है। घी मैंने इसके अंदर इसलिए ऐड किया है ताकि ये चूहों को अपनी तरफ खींच के लेकर आए, अपनी तरफ अट्रैक्टिव करे, क्योंकि घी की खुशबू चूहों को बहुत पसंद है और चूहे घी खाना बहुत शौक़ से पसंद करते हैं। तो चूहे जो है घी की खुशबू से दवाई की तरफ लपकेंगे, जब खाएंगे तो इसके अंदर आटा और चीनी जो उनकी पसंदीदा ग़िज़ा है वो होगी। और उसके अंदर हम जो ऐड करेंगे वो मैं अभी आपको बताती हूँ क्या करना है। पहले हमने इसके पेड़े से बना लेने हैं, छोटी छोटी गोलियाँ बनानी हैं, ठीक है। आप चाहे कितनी भी बड़ी बना लें, आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं जो है इतनी बड़ी बड़ी इसकी गोलियाँ बनाऊँगी, जितने बड़े बड़े मैंने देखे तोड़ लिए हैं इसको, ठीक है। मैंने लोइयाँ से यानी कि आटा गूंद के इसको मैंने अलग अलग तोड़ लिए हैं, पेड़े से बना लिए हैं, छोटी छोटी गोलियाँ सी। अब मैं तैयार कर रही हूँ इसकी मेन दवाई। जी हाँ, मेन रेमेडी जो है वो अब तैयार हो रही है, जो इसके अंदर हम फिलिंग करेंगे। हमने चाहिए काफूर की गोली।
इसके बेतहाशा फ़वाइद हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, पहले मैं आपको ये वीडियो बताती हूँ।
और मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाई थी कि हमने जो है काफूर की गोली को कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया है। अगर आपने नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा। काफूर की गोली को हमने पीसना है बारीक बारीक, ये मैंने पहले से पीस के रखा हुआ है। मैं काफूर की गोली को वन टीस्पून ले रही हूँ। काफूर की गोली का पाउडर मैं सामने ही रख देती हूँ ताकि आप लोग देखते रहें और आपको पता रहे कि काफूर की गोली का पिसा हुआ पाउडर है बारीक, ठीक है। काफूर की गोली पीसना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, आप बड़े मज़े से पीस सकते हैं, बहुत आराम से पीस जाती है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ सरफ। जी हाँ, वही सरफ जिससे हम कपड़े वपड़े धोते हैं, ये वो सर्फ है। मैंने half tea table spoon sorry half table spoon Surf और वन टीस्पून भरकर मैंने जो लिया है काफूर की गोली का पाउडर लिया है। इन दोनों को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी। सरफ क्या है, सरफ के अंदर जो है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर कास्टिक होता है जो हमारे कपड़ों का मेल कुचेल काट देता है। इसी तरह से ये जो है चूहों के अंदर की आंतड़ियाँ आंतड़ियाँ जो होती हैं उनको गला देगा और उन्हें काट देगा और उन्हें तकलीफ़ होगी तो उससे उनकी सांस बंद होगी और वो मर जाएंगे। काफूर की गोली से क्या होगा, काफूर की जो खुशबू है वो चूहों को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो इससे वो बहुत ज़्यादा घबराएंगे, ठीक है। ये दोनों अपना काम करेंगे, तो इन दोनों की फिलिंग करनी है हमने इस आटे के जो हमने गोलियां तोड़ी थी ना उसके अंदर, जैसे हम लोग पेड़े बना के अंदर फिलिंग करते हैं ना पराठों की, इस तरह से आपने फिलिंग करनी है। देखते जाएं, मैंने उंगली से इसके अंदर थोड़ा सा छेद किया है और उसके अंदर मैंने सरफ और काफूर की फिलिंग कर दी। अब आहिस्ता आहिस्ता से इसको गोली बना लें। बस कोशिश कीजिएगा सरफ और काफूर जो है वो पेड़े के ऊपर ना लगे, हाथ साफ़ करके बनाइएगा, वरना चूहा भी इसको सूंघ लेगा तो फिर इसको खाएगा नहीं। तो इसलिए इसको एहतियात से बनाइएगा कि इसके ऊपर काफुर की गोली का और सर्फ का पाउडर ना लगे। ठीक है, ये इस तरह से गोलियां तैयार हो गई हैं। देख लें, ज़रा सी क्वान्टिटी ली थी मैंने सिर्फ आटे की और इन चीज़ों की, और कितनी ज़्यादा गोलियां तैयार हो गई हैं। ज़ीरो कॉस्ट में सर्फ, काफुर की गोलियां, आटा, चीनी, घी, ये सबके घर में मौजूद होता है और कोई चीज़ आपको बाहर से लानी नहीं पड़ेगी। ज़ीरो कॉस्ट में अच्छी सी दवाई बनाएं और चूहों से जान छुड़ाएँ। कोई हज़ारों रुपए का ख़र्चा नहीं, ज़ीरो कॉस्ट है बिल्कुल। मैं हमेशा आप लोगों को वही चीज़ बताती हूँ जो ज़ीरो कॉस्ट होती है और घर में चीज़ें आपके मौजूद होती हैं। तो आपको एक टिप कैसी लगी कैसी नहीं लगी मुझे ज़रूर बताया करें कमेंट्स करके, और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए। देखिए कितनी ज़्यादा गोलियाँ रखी बन गई हैं। अब इन गोलियों का वहाँ रखिएगा जहाँ से चूहों का गुज़र होता है या तो चूहे जहाँ रह रहे होते हैं। आपने गोलियों को वहाँ रखना है। यकीन कीजिए रात को आप ये गोलियाँ रख के सोएँ और सुबह उठ के आप देखेंगे तो चूहे या तो वहाँ मरे हुए पड़े होंगे या तो घर से बाहर जाके वो घबराते हैं, क्योंकि काफुर की खुशबू उनको पसंद नहीं है और जो सरफ है वो अपना अंदर काम कर रहा होगा चूहों के, तो वो घबराएंगे और घर से बाहर भागेंगे और घर से बाहर जाके मर जाएंगे। आपके घर में बदबू, ताफ़ुन और जरासीम नहीं फैलेंगे। तो इतनी ज़बरदस्त टिप मैंने आप लोगों को बताइएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये टिप कैसी लगी है कैसी नहीं लगी, क्योंकि मैं हमेशा आप लोगों के लिए वही टिप, ट्रिक्स और हैक्स लाती हूँ जो ज़ीरो कॉस्ट पर होते हैं, आपका ख़र्चा भी ना हो और आपका फ़ायदा भी हो जाए। तो मैंने ज़रा सी जो है चीज़ों के अंदर इतनी ज़बरदस्त दवाई बना ली है। ठीक है, ये तकरीबन छः गोलियाँ बनी हैं। अगर आप चाहें तो इससे छोटी गोलियाँ भी बना सकती हैं। तो मुझे नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर से हाजिर होंगी कोई अच्छी सी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।